वेरी बूट आप्टर नून तो आल देरी स्टुडेंट एंड वेल्टम अने अगें तो एनेदर सेशन और बाइलोजी क्लास और आज के क्लास का हमारा जो टॉपिक है वो चैप्टर नंबर एट लाइफ प्रोसेस का जो इकन पार्ट है जो कंटोल इंडर को आडिनेशन नें और समन्वाई के बारे में आज की क्लास में हम बात करेंगे तो इससार्ट हम करते हैं इसके जनेरल इंट्रेक्शन समान ये परीचा से हम शुरुवात करते हैं तो जनरली हम सब जानते हैं कि संसार के सधी जीव अपने आज पास होने वाले परिवर्टनों के प्रती वो रेश्पांस देते हैं और परियवर्ण में प्रतिक प्रिवर्टन की जो अनुक्रिया से एक समुचिक गति उत्पन होती है और कोई भी गति उस घतना पर निभर करती है जो उसे प्रेजिक करती है जैसे हम गरम वस्तु को छूते हैं तो हमारा हाथ जलने लगता है और हम पुरण इसके प्रतिक अनुक्रिया मलब जो रेश्पांस करते हैं बात करें हमारा सरीर की बात करें तो हम जानते हैं कि हिमन विविन का जो सरीर होता है वो एक्दम कामप्लेस सिस्टम होता है जटिल तंत्र होता है और ये संदाचनात्मा दृष्टी से कई भागों का बना होता है लेकिन इसके सारे भाग किसी कारे को एक तुसरे के सकरात्मत जो सहयोग होता है सकरात्मत सहयोग एवं उन्ने ववस्थित धन से एक्दम कार करते हैं तीक है जैसे कि एज़ांपल के लिए हम बात करें जब हमको डर लगता है जब कभी हम डर जाते हैं तो सरीर के सारे हमारे जो बाडी होते हैं इन बाडी में जितने भी हैर पाय जाते हैं है ना हमारे बाडी में जितने भी मलब सरीर के सारे रोम खड़े होकर हमें इसका चाकराते हैं फिल अभास कराते हैं और हम तेजी से क्या करते हैं? हम तेजी से फिर run करते हैं, भागने लगते हैं, या तो फिर कोई दूसरा उपाय अपनी रच्छा के लिए करते हैं, लेकिन जब हम डौडते हैं, तो इसके लिए आवच्चत एनर्जी की पूर्ती के लिए क्या होता है, स्वासन जो respiration की जो rate होती है, वो अपने आप increase होती ह जाती है, और हमारे जो हीर्दा होता है, जो heart होता है, वो तेजी से heart भी बढ़ जाती है, तो ये जितने ही process जो होता है, यदि एक भी क्रिया ना हो, तो हम दौड़ने में अशफल हो जाएंगे, और हो सकता है कि दर पैदा करने वाली घटना से हमारी मृत्ति भी हो जाए, ह तो ये जितने भी घटना के समान ही, हमारे शरीर के सभी जो कार्या होते हैं, वो क्या होते हैं, कंट्रोल करते हैं, और एक दूसरे से क्या करते हैं, वो balance बनाते हैं, समान जास्या इस्थाफिक करते हुए ये process होता है, तो उसे ही कहा जाता है, कंट्रोल और को-ordination कहा जाता है तिक है क्या बते हैं नियंत्रण और स्रमनवय करते हैं तो ऐसे ही प्रत्रिया को कहा जाता है नियंत्रण और स्रमनवय कहा जाता है हम जन्तों में एनिमल जो होते हैं जो जन्तों में जो नियंत्रण और स्रमनवय की प्रत्रिया होती है वो दो प्रकार की प्रत्रिया होते हैं एक होता है तंक्रेशी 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 होता है ठीक है आप यहां सकते समझ गए हूंगे ठीक है आगे थोड़ा सब दिते हैं कि यदि हमारे बॉडी में मैंने बताया कि कहीं पर यदि गरम चाई की प्याली है है यदि हम उसो अपने हाथों से टाज करते हैं तो तूरान के प्रती क्या होती है criar response मुलब जो भ押 अधीर है उनके प्रती रिस्पाउंस कैसे देते हैं तो सुचराओं से संचार चे समझी उन्गों के बारे में कैसे पता चला है ना, तो इसके बारे में, कुछ Sciences हूवे हैं, जैते कि सुसुरत जानते हैं, पहला जो Science है सुसुरत, ये सुसुर की बात क्रते हैं, तो ये कंई साल पहले, लगँए 3000 साल पहले की बात करें, तो 3000 साल पहले ये Specialist के कारियों में इन्होंने बताया इस पर सकती है, रोल आप ब्रेन ठीक है मस्तिस की भूमिका होती है उन्होंने साहत में बताया कि इलाज की प्रक्रिया में जो ब्रेन में जो दर्दस और निवारंड से लेकर जो स्वेदर म्हीन जो संसरी जो आरगन होते हैं बूर में क्या होते हैं उसको वहां से कनेक्ट करते हैं ठीक है और हम जानते हैं कि आज भी आयुर्वेट जो होता है उनमें सेंसरी आरगन और उनसे जो रिलेटेट जो भी ट्रीटमेंट होता है वो सुसरुत की सहता से ही उनमें इलाज किया जाता है सेकंड जो होता है ग्रीज के रहने वाले को साइंटिस्टों ने बताया कि इस ब्रेंग के इनमें जो स्पाइनल काड़ होता है जो नर्व होते हैं मिर्जू तंत्री गाओ की भी इनमें क्या होती है रोल होती है ऐसा ग्रीज के साइंटिस्टों ने बताया तेक है और उन्ही यह जो ग्रीज के साइंटिस है यह 3000 साल पहले जो बताया था वो सुसूरू ने बताया था तो इस 3000 साल के बाद पहले के उसके बाद में 500 साल के बाद जो गैलान नाम जो साइंटिस ठीक है मतलब इससे में कौन बताया यह ग्रीज में बताया फिर इसकी के आज पास गैलान नाम साइंटिस ने जब एक ठीक्मेंट कर रहा था एक मरीज का इलाज कर रहे थे तो उन्होंने देखा कि गैले के पास चोट लगने से उस मरीज के हाथ की जो सवेदनाय होती है वो खतम हो गई है तो उसके उस हाथ में पार करने की जो संका थी वो इस दम नार्मल हो गई थी तो गैलेन ने अबजर्वेशन किया अबजर्वेशन किया और उन्होंने देखा कि सुच्शनायों के आजमन के जो रक्रिया होती है वो दो तरीके से होता है एक होता है सवेजनाओं के लिए और दूसरा होता है वो प्रतिक लियाओं के लिए होता है साथ में गैलन ने ये ही उन्होंने मारा की हमारे शरीर में जो सवेजनाओं और जो रेस्पॉर्म्स होती है वो सभी को control काम करते हैं तीक है यह जो सभीजना आए हैं और यह जो प्रतिक लिया है इन दोनों को control करने का जो काम करता है वो हमारा brain करता है यह पताया गैला में तीक है clear और एक और scientist है स्वान जो स्वान , इसके बारे में हम ने शेल वाले चैटर में पढ़े थे क्लास Direments में आप को मालुम होगा जब उन्होंने दिया था तो वहां पर उन्होंने अब्जेर्वेशन किया था जिने भी सविद्राएं जो होती है उन्में वहन करने वाली तक्रिया होती है वो तंत्रिकाओं पर क्या पाई जाते हैं फैटी जो सेल्स होते हैं उन्में क्या पाई जाती है ये लेयर पाई जाती है वसी को सिखाओं कि उन्में लेयर पाई जाती है ये बताया था स्वान में ने सुद्धित्य हैं इसे बारे में कि तंत्रिकावों को शिकावों के वीशे सिरे ठीक है तो हम जो देख रहे हैं वो स्वेधी अंगों के बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं ठीक है तो इसको समझने से पहले एक बार ये समझ लिए ठीक है तो हम बात कर रहे हैंगे और उसे बाद हम फिर बात करेंगे नर्व के बारे में बात करेंगे ठीक है जैसे कि ये ये ब्रेन है ठीक है ये क्या है ब्रेन है और यहां से पूरा जो तंत्रिका होते हैं यहां से जुड़ा हुआ है माल लिजे हमारे हैं हाथ है ठीक है हाथ से हम किसी चीज़ को छूते हैं ये गरम चीज़ को छूते हैं तो यहां पर दो प्रतार के होते हैं एक यहां से जो अटाइट है और एक यहां से जो सुचना भीशते हैं दो तरह से ठीक हैं तो यहां पर वही बताया गया है receptor कहा जाता है ग्राही तो तंसिकावों को सिकावों में 21S yang सिरे जो परिया वरें से सभी सुथनावतों क्या करते हैं पत लगाते हैं उसको ग्राही कहा जाता है तो जैसे इस वाले में बात किया जाए तो यहाँ पर ग्राही कुण हुआ ये हाथ हुआ, हाथ मतलब यहाँ पर तुष्या हुआ, तो इसी तरह यहाँ पर जो ग्राही टाइट का रिशेप्टर होते हैं, वो जरली पांच परकार के संवेदी अंग पाए जाते हैं, एक होता है हमारा आँख, दूसरा होता है कान, तीसरा होता है जीब, स्वाध के और पांचा होता है, तो अचा होता है, तो पहला वाला आप देख रचे हैं कि जो आँख होते हैं, वो जरिश्टी के लिए होते हैं, इसलिए तो फोटो रिशेप्टर कहा जाता है, प्रकास ब्राही होते हैं हमारे आँख होता है, वो प्रकास को प्रति रिशेप्ट करता ह और फिर हमारे आँखों में क्या होते हैं उस वक्तु के प्रती प्रतिभीम बनता है इहें तिर वह हमको क्या करते हैं दिखाई देते हैं इसे बाद सेगन वाला है कान होता है कान के माध्यम से सुनते हैं तो यहां पर फोनोरी शेप्टर होते हैं सुनामर ग्राही होता है सुन का स्वाद महसूस होता है रस में स्वाद होता है तो इसके प्रतिये क्या होता है रोल निभाते है चौन्था होता है नाक तो नाक का काम होता है सुंगने का काम करता है इसको ऑल्पेट्री रेसेप्टर रहा जाता है ठीक है क्योंकि इसमें जो सुंगने का काम होता है वो नाक तो सब्सक्राइब करते हैं, तो इसलिए इसलिए फर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व सेंज आरगन कहा जाता है समेजी अन कहा जाता है ठीक है ठीक है एक एक डाइग्राम यहां पर गेच सकते हैं यह ठीक है यह होता है कांट यह है आई यह नोज अच्छा और यह है ठीक है तो मैं आपको एक एक एग्राम यहां पर बताने वाला हूं जैसे कि यह देख सकते हैं तो यह आई है यह आख़यु है टीक है तो फार एग्रांपल के लिए हम यहां पर देखना है कि जो हमारे आँख होते हैं ठीक है और हमारे आँखों के आँखों पी क्या होते हैं यह जो देख रहे हैं यहां पर क्या लगा रहता है परदा लगा रहता है परदा जैसे कैमरा होता ना कैमरा जब आप कैमरा है उस कैमरे में भी परदा लगा रहता है ठीक है और यह हमने बताया कि होता है और यह जो आई वोने से मुंसे होता है और इस जते हैं वो कि इस इंटेम्यद वो नांट wisdom होते हैं वो पुरा हमारे जो ब्रेन होते हैं क्या होते हैं ये जूरा हुआ रहते हैं वहाल से उसको पूरा क्या करते हैं वह कंट्रोल किया जाता है ठीक है बात चाहिए वो ये हमारे आंख की बात हो ठीक है या तो फिर हम बात करें जो नाक होते हैं कान होते हैं इन सभी एक सभी जो कंटोल जो होता है वो ब्रेन से ही होता है ठीक है जैसे हम ये बात करें ये कान है ठीक है तो यहां पर भी देख सकते हैं कि ये ये कान है कान क काम होता है तो यह भी पुरा रहां से रहता है ब्रैंट से अटाइक रहता है ऐसे चीज़ को सुंगने का जो काम जो होता है तो अड़िए जो काम होते हैं यह नोज के माध्यम से यह जो सब्सक्राइब करते हैं और वह सिधा ग्रेंग में जाके वह क्या करते हैं उसको उससे प्रती प्रेश्पॉंस देते हैं तो यह हुआ जैनरली जो हमने यहां पर देखा कि किस तरह से यहां पर क्या होते हैं किस तरह से यहां पर संचार हो रहा है हमने यहां पर देखा नेश हम जो इसाड करते हैं कि सिधा हमने बताया कि जो एनिमल्स होते हैं उनमें दो परकार के लिए अंट्रन और समल में होते हैं तो पहला वाला जो होते हैं हम तो यहां पर आते हैं निवरल कंट्रोल एंड को आडीनेशन को आडीनेशन यहां पर एक डाइग्राम ले लेता हूं है पहले से यह वाला डाइग्राम ठीक है और इसके बाद एट डाइग्राम और ले लेता हूं टाकि बार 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 इए करना ने पूरे ठीक है तो अब मैं बता रहा था कि नुझाल को आडिक कंट्रोल एंड को आडिरेशन ठीक है तो तंत्री की जो नियंत्रार एवां समन्वाइज होता है एक यह स्पैसिफिक तोसेश होता है और यह जो तोसेश होता है यह जंतु में पाया जाते हैं और शरीर में एक विस्यूस सिस्टम के द्वारा यह क्या होते हैं उसमें संचालम किया जाता है तुक है और उसे ही कहा जाता है तंत्रि को को सी कहा जाता है और यह जो संवेधी होते हैं ज कुल्य है वो नर्व ब्रेन मेरू रज्जू मैंने क्या बताया कि जो नर्व शेल होते हैं साथ में जो ब्रेन होते हैं मस्तिस्त होते हैं और स्पाइनल काड होते हैं मेरू रज्जू जो होते हैं उनमें विसीस्ट परकार की सेल पाई जाती है विशिस्ट प्रकार के स्टेल पाई जाती है और उस स्टेल को कहा जाता है नर्वर्शिल कहा जाता है तंत्री का कोशी का कहा जाता है तो तंत्री की नियंतर एवां समन्वा है वा नियंतर वा समन्वा है जो तंत्री का तंत्र के द्वारा किया जाता है ठीक है यहां पर मैं लिख रहा हूं यहां देना ठीक है मैंने क्या बोला कि neural coordination and control ठीक है वह समन्वाएं यहां पर मैं लिख चीज देता हूं वह समन्वाएं ठीक है वह समन्वाएं इसे एक निमाट ना वह नियंत्राण पहले नियंत्राण आएं वह नियंत्राण वह समन्वाएं जो तंत्रिका तंत्र के द्वारा ठीक है तंत्रिका तंत्र के द्वारा किया जाता है तंत्र के नियंत्राण वह समन्वाएं वह नियंत्राण वह समन्वाएं जो तंत्र के द्वारा किया जाता है और जो हमने इसे जो बताने वाला था कि जो हार्मन्स की बात तो हार्मन्स शरीर में धीमी गती से होने वाली एक जैविक वा उपापाचाई के लिए होता है ठीक है तो जो प्रोसेस जो होगा वह हार्मोंस वाला होता है ठीक है और मैंने आपको बताया भी था प्लास में कि जो हार्मोंस होता है वह एक प्रतार के क्या होते हैं रस्थाइनिक प्रतार्थ होते हैं वह ठीक है एक जो अंग होते हैं उन अंगों के माद्दां को सिक्रेट होते हैं और जो निक्षैन हो स्वकुर्गण होते हैं नो यहां से ग्रंण से स्पिंवाली एक का मैंप्रोसेस होता कि यावों चैसे की चलना जोड़ना भोजन करना किसी चीज़ को याद करना दुर्ध हटनाओं से बचने की उपाय खोजना इत्यादी का नियंता सब्समझवाय करता है ठीक है यहाँ पर मैं आपको इसपास और कर देता हूं कि मैंने बताया जो नर्व कंट्रोल इंदे को कि तो जो हर्मोनल को आडिनेशन वाला है वो प्रोसेस, मेटाबोलिजम प्रोसेस ऑर सांसवाडिव को ग्रोथ होता है और जो टिक है? वाकिंग करना करना, डवणा इप्टिंग, भोजन करना टिक है? remembering किसी भी चीज को याद करना remembering टिक है? और मालेजर कुछ भी advantage होता है दुरहणना होता है तो इन सरी क्या करते हैं? बचने का उपाय करता है टिक है? तो हम बोल सकते हैं क्या संत्र क्या संत्रा तो वह संत्रा जो सोचने समझने किसी चीज वह याद रखने के सांसान सरीर के विधिन अंगो के कारियों में सामाज़ा से तुथा संतुलन इस्थाफिक करते हैं तो उसे क्या वक्ते हैं कंत्र का कंत्रा कहा जाता है तो यहां पर और मैं ज्याज़ा नहीं दूँगा अब इसके बात हम सुरूर करते हैं हमारा जो अगला है न्यूरान न्यूरान से सुनना बहुंसे इंपॉर्टन है यह अभी 2020 के फाइनल एज़ाम में आया है लेकिन आएगा तो नहीं इस वह आने की संभावना नहीं लेकिन फिर भी हम इसको पढ़ लखने हैं क्योंकि मॉल्टिपल ट्रोइस में भी आने की सं देखें एक तो कंत्रिका कंसा एक विशेश प्रकार की कोतिराओं का बना हुआ रहता है जिसे क्या कहते हैं निवरान कहा जाता है गध congregation पाषद आप बहुत सारे pare जाता है CON 3 वंधवीन का पाइजाते हैं से इस डाईग्राम को देखे तो डायग्राम लेखे तो यहां पर कोशी का हिस्सा है इसे निूरोकास्म करते हैं कोशी का होता है यहां पर दिरूमिका का मतलब होता है देनराइट्ट होता है डिंगूलिस में और यह वाला हिस्सा है उसावं और एक मिनदे नहीं में अधरन पर दाइग्राम होद सब्सक्राइब तो यह वाले पार्ट में यहां पर नुक्लियास है केंड़क करते हैं यह सेल का बॉडी है यहां पर गॉजिय ऑप्रेटर्स भी है यहां पर मैटो कॉंदियन है अश्रन होता है और यह हिस्टा जो रहता है इसको सिनेप्सित कहा जाता है का वलते हैं सिनाप्सित कहा जाता है कि यदु मैं इसाँ को डाइग्राम मैं बनाता है जैसे की डायग्राम है dl आते जैसे की यहां पर बना रहा हूं डाइग्राम जेछे के शूहां से ऊ कि यहांसना बाद यह ब्लेइबोर्ड नहीं है कि फिर्में यहां पर में बहुत हुआ यहां पर पहुंच सारे यह वाला जो हिस्ता है यह यह हुआ आपका नुक्लियाश टिक है यह है यह नर्वोसेस यहां से जूड़ा हुआ है यह अइसा हुआ तो यह वाला जो हिस्ता है इसको बोलते हैं सिनाप्सिस करते हैं ठीक है और यहां से फिर और बहुत सारे ऐसा जुड़ा हुआ रहता है ठीक है दूसरा वाला जो होता है वो यहां से जुड़ा हुआ रहता है ठीक है इनके लीज बीच में एक नीरो लेमा पाया जाता है ठीक है अइसा इस बीच में क्या पाया जाता है नीरो लेमा प ने करा आपाएज आता है हुए वाले हिस्सा में filler fiber होते हैं और यहां से जुड़ा हुआ रहता है और यहां पर जो मासल में होते हैं यह मासल में यह मासल की और प्षा मासल में आ फिंगराम से मैं यहां पर इलुटे हुआ तो यहां पर बताया जो नर्वस्षेल होता है ही का साइट आता है और इने यह दैंटाइट्स होते हैं जो एक चाह होते हैं यह वाल झोता है.. वह अक्सान होता है जयो जूड़े होता है वो सिनैप्सिस कहा जाता है तो इस प्रकार जो तंत्रिका कोशिकाए आपस में जो कर एक है तंत्रिका उत्तक या नर्वर टिशू का फार्मेशन करते हैं तो हम बोल करते हैं कि जो तंत्रिका तंत्रा की क्रियात्मा की काई तंत्रिका कोशिका ही है तो तंत्री का जो तंत्र होते हैं वो कई भागों से बना हुआ रहता है और इससा जो भाग होता है वो सेंट्रल निरान सिस्टम की चलिए सो कहा जाता है तो जब हमारे शरीर के बाहर या कोई भी अंगर कोई भी परिवर्थन या क्रिया होती है होते हैं वो उनसे प्रभावित होती है और उसी चनावों को चया करते है वह ब्रेंग के पास हमेुर दुर्जु को बरे देते हैं तीक ते यह बार जो इंटरनल जो चैंजेस होता है तिक यहां पर थोड़ा में लिक देता हूं मैंने इस चाह बताए कि माल यह हमारा बॉडी है यह हमारा पाउडी है माल यह हमारा ब्रेन है बॉडी के हिस्सा है टीक है ग्रेन है यहां पर पांस संसरी आरगन लेता हूं कि माल यह हमारे आई है यह हमारे नोज है और यह हमारे है कान है तो यह हमारे हैं और हमारा हुआ हुआ जीवा है यह सभी sensory आरगन है तो कोई भी परविवर्थान इंटर्नल या एश्रनल दूखे कोई भी परविवर्थान इसे हमारे पौडी में होता है तो जो सुचनाय जो होती है जो भी information होती है वह कहां पहुंच जाती है इस brain में पहुंच जाती है या तो फिर यहां पर मालूम है brain है तो नीचे वाले इंटर पर यहां पर कहते है इस्टी मूली कहते है इंगली में इस्टी मूली जाओते हैं उद्धीbility पन हुते है और एसी जो काम गलूम करता है यह जो ऑर्ग्यम होते हैं वह उनको ग्रहांड कर लेते हैं तो यह यह सुऋधी ते हैं जाने पिर को तो प्रक्षे जो सुवेधी जो अंग होते हैं जैसे कि यह टंग है और यह जो हमारी तवचा है यह हमारे काम है यह हमारे नोज है आख है और यह हमारे जो आख है तो जाकि एक ग्रहन करने के बाद उसको प्रशार कर लेता है तो उस दीपनर को उस जरी की भागों में क्या कर पहुंचाते हैं तो नर्व या संसरी नर्व फाइबर मैंने बताया था यहां पर डाइग्राम में ठीक है यहां पर फाइबर है प्रेशी में जुड़ा हुआ रहता है यह बताया था मैंने ठीक है तो वह फाइबर में पहुंचा देखे हैं ठीक है और पहुंचाने के बाद जो उस उले जाने का जो काम करते हैं उसको मोटर नर्व और फाइबर कहा जाता है तो मोटर जो नर्व और फाइबर होता है तो वहां से उसको क्या करते हैं पहुंचाने का काम करते है तो फिर उसके बाद यह जो ब्रेन होते हैं वो यहां से रिस्पॉंस देगा और यहां से जा रहा है तो यह जितना पर यहां पर यदि आप कंफिशन हो रहे होंगे मुझे मालूम है यह वाले यह वाले जो point है ना यहां पर आप लोग confusion हो रहे हैं तो इस confusion को do करने के लिए में और एक start cutout बदा रहा हूं आपको ठीक है मैंने क्या बताया कि यह neural control and coordination system है ठीक है है यह जो है यहां पर तीन पार्ट बहुत important है आप रखे यह होगा हमारे sensory organ जो मैंने अभी आपको बताया यह sensory organ ठीक है हमारा eye है हमारा nose है हमारा ear हाइकान है और हमारा tongue है और हमारेस तुष्षा है इसे जो भी प्रभावित होते हैं तो यहां पर क्या होते हैं जो भी उद्धीपन बताया तो यह जो स्वेधी अंग होते हैं वो brain तक पहुंचाने का काम करते हैं तो उसको कहा जाता है है मोटर वोल टें एसको मोटर जो ठावब हले तो हेंडी में हम प्रेलरक का ने चाइए तो ये ये क्या करता है उसको टांस्मि जा रहा है क्रांस्मिन और क्राइब संचार करते जिन तरीर में पाए जाने element ऑले जो भी यह जो system होते हैं तंत्रिकाय हैं ठीक है इनके ज्वारे जो उद्धीपन है उनको brain तक पहुंचा रहा है ना brain मिरुज़जू मतलब यहां पर लेके आती है उसको तो यह हुआ मोटर वाला हुआ ठीक है और तीसरा वाला जो हुआ उसको कहा जाता है इफैक्टर्स कहा जाता है इफैक्टर्स मतलब होता है जो अंग जो शरीर की वेरेशनाएं जो brain और spinal cord के प्राप तरन्मिर धैत्यों को कारी करूप में वो देते हैं ठीक है उसे कहा है उसे ही बोलते हैं इफेक्टर्स करते हैं तो इफेक्टर्स में कौन हुआ जैसे हमारे हमारे सरी की बात के जाए तो हमारे में जो इस्पेक्टर्स जो हुआ है वो हुआ मसल्स होता है ग्लैन्स वोगरा होते हैं वो सब क्या होते हैं और वो इसे बाद है function of nervous system तो पहला function यह है कि यह सरीर के सदी भागो अंगो को क्लियावो के क्या करता है regulation करता है क्लियावो का regulation ठीक है और यह सरीर के विधिन अंगो second वाला जो होता है वो सरीर के विधिन अंगो tissue और ट्वर्चा की कारियों में क्या करता है coordination करता है ठीक है तीसरा वाला जो होता है sensory organ के मादधां से external जो भी परिवादान होता है उनको ग्रहाड करता है साथ में जो प्रतिवर्थी जो क्लिया होते हैं प्रतिवर्थी जो क्लिया होते हैं उनको उनके मादधां से हमारी क्या करते हैं रच्षा करता है तो यह topic यहीं तक पुरा करते हैं ठीक है ठीक्ट्यू और आपको जो भी डाट होता तो आप पुछ लेगा ठीक्ट्यू रमि JUST आपस्ट्यू झाल झाल